मायूस दुनिया। ब्रान कैसल, रहस्य और ड्रैकुला की छाया, Bran Castle, mystery and the shadow of Dracula. Intro, Bhim संगीत बजता है, जो धीरे धीरे तेज होता जाता है और फिर अचानक रुक जाता है। कथावाचक, अंधेरे कार्पेथियन पहाड़ों में, जहां किंवदंतियां हवा में घूमती हैं और रहस्य हर कोने में छिपे होते हैं, एक भव्य महल खड़ा है ब्रान कैसल। यह मध्ययुगीन किला अपनी खूबसूरत वास्तुकला, पहाड़ी की चोटी पर मनमोहक लोकेशन और ड्रैकुला की डरावनी कहानी से जुड़े होने के कारण दुनिया भर के पर्यटकों को आकर्षित करता है। लेकिन क्या महल के पत्थरों के पीछे छिपे रहस्य सिर्फ काल्पनिक कहानियां हैं या कुछ और भी है? आज हम इस वीडियो में ब्रान कैसल के इतिहास, किंवदंतियों और रहस्यों की खोज पर निकलेंगे। मध्यकालीन किले का गौरवशाली इतिहास। महल के बाहरी हिस्से के शॉट्स दिखाएं। कथावाचक, चौदहवीं शताब्दी में बना ब्रान कैसल मूल रूप से एक रक्षात्मक किले के रूप में बनाया गया था। सदियों से इसने कई उद्देश्यों की पूर्ति की है, एक शाही निवास से लेकर सीमा शुल्क चौकी तक। इसका सबसे प्रसिद्ध निवासी था व्लाद तीसरा, जिसे ड्रैकुला के नाम से भी जाना जाता है। हालांकि ड्रैकुला ने महल में केवल कुछ ही समय बिताया था, लेकिन उनका नाम हमेशा के लिए इससे जुड़ गया। ड्रैकुला की किंवदंतियां और उनका सच्चाई से ना ने इस महल को विश्व प्रसिद्ध बना दिया। कहानी में ड्रैकुला को ट्रांसिल्वेनिया के एक गिनती के रूप में चित्रित किया गया है, जो एक भयानक पिशाच है। हालांकि वास्तविक ड्रैकुला, व्लाद तीसरा, एक क्रूर शासक था, लेकिन पिशाच कथाओं से उसका कोई लेना देना नहीं था। महल में घूमते समय आप ड्रैकुला की किंवदंतियों के बारे में सुन सकते हैं, लेकिन यह महत्वपूर्ण है कि इतिहास और कल्पना के बीच अंतर किया जाए। महल के अंदर छिपे रहस्य कथावाचक, अपने भव्य कमरों, गुप्त मार्गों और छिपी हुई सीढ़ियों के साथ इतिहास प्रेमियों और रोमांच चाहने वालों को आकर्षित करता है। महल के कई कमरों को फर्नीचर और कलाकृतियों से सजाया गया है, जो आपको अतीत में ले जाता है। किंवदंतियों का कहना है कि महल में गुप्त मार्ग और कमरे हैं, जो आज भी खोजे नहीं गए हैं। क्या आप इन रहस्यों को उजागर करने के लिए तैयार हैं? ब्रान कैसल से परे ट्रांसिल्वेनिया की खूबसूरती। घूमने के अलावा आप आसपास के खूबसूरत ट्रांसिल्वेनिया क्षेत्र का भी पता लगा सकते हैं। हरे भरे पहाड़ों, आकर्षक गांवों और मध्ययुगीन शहरों से घिरा हुआ यह क्षेत्र प्रकृति प्रेमियों और इतिहास के शौकीनों के लिए स्वर्ग है। आप लंबी पैदल यात्रा, साइकिल चलाना या घुड़सवारी जैसी गतिविधियों में भाग लेकर क्षेत्र की प्राकृतिक सुंदरता का आनंद ले सकते हैं।